Hello friends, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel is my investment में। CHEMCON के IPO को जिस तरह का बम्पर रिस्पांस मिला था, जिस तरह का बज बना हुआ है, इसके ALLOTMENT को लेकर भी क्यूरियोसिटी बहुत ज़्यादा है। जिन्होंने इस IPO में बिड लगाया था वह बहुत क्यूरियसली इस IPO के ALLOTMENT का वेट कर रहे हैं। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि ALLOTMENT कब आएगा, LISTING कब होगी, किन LEVEL के आसपास LISTING हो सकती है और LISTING पर आपकी क्या STRATEGY होनी चाहिए। फ्रेंड्स, जिस तरह का मूव इस IPO के शेयर के प्रीमियम में ग्रे मार्केट में देखने को मिल रहा है वो वाकई हैरान कर देने वाला है। आज की डेट में जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है उसमें एक ज़बरदस्त उछाल देखने को मिला है। फ्रेंड्स, ये जो IPO है डेढ़ सौ गुना सब्सक्राइब हुआ था, एनआईआई कैटेगरी में साढ़े चार सौ गुना और रिटेल में इकतालीस गुना। फ्रेंड्स, पिछले बीस, पच्चीस, तीस IPO में शायद ही कोई ऐसा IPO होगा जो रिटेल में चालीस गुना सब्सक्राइब हुआ हो। इसका एक रीज़न कहीं ना कहीं ये भी था कि इस IPO का साइज़ बहुत छोटा है और बज़ बहुत ज़्यादा बना हुआ है और पीछे जिस तरह से राउट मोबाइल और हैप्पीएस्ट माइंड्स की LISTING हुई है उसके बाद जो है एंटिसिपेशंस भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, एक्सपेक्टेशंस बहुत ज़्यादा हो गई थी कि जो है LISTING बहुत दमदार हो सकती है। और ग्रे मार्केट बता रहा है फ्रेंड्स कि इसकी LISTING राउट मोबाइल और हैप्पीएस्ट माइंड से भी ज़्यादा प्रीमियम पर हो सकती है। और LISTING के बाद शेयर की चाल कैसे रह सकती है, इस बारे में आगे वीडियो में डिटेल में बात करते हैं। फ्रेंड्स, इस IPO का साइज सिर्फ तीन सौ अट्ठारह करोड़ था, जिसकी वजह से हमने देखा कि हर कैटेगरी में ये IPO कई सौ गुना ओवर सब्सक्राइब हुआ है। price band तीन सौ अड़तीस से तीन सौ चालीस था। आज ग्रे मार्केट प्रीमियम लगभग चार सौ रुपये के आसपास चल रहा है। अनलिस्टेड शेयर्स जो ट्रेड हो रहे हैं ग्रे मार्केट में वो जो है इशू प्राइस के चार सौ रुपये के प्रीमियम के ऊपर ट्रेड हो रहे हैं। पिछले तीन चार दिन से ग्रे मार्केट प्रीमियम टू एट्टी से थ्री हंड्रेड के बीच में चल रहा था। आज एकाएक जंप देखने को मिली है जैसे ही LISTING और ALLOTMENT पास आ रहे हैं। फ्रेंड्स, इस IPO का इशू इतना छोटा है कि LISTING के बाद भी यहाँ पर जो है अगर शेयर्स कुछ हैंड्स चेंज करते हैं, कोई बड़ा इन्वेस्टर खरीदता है तो एक बड़ा मूव आ सकता है। दूसरी बात ये कि साढ़े चार सौ गुना एनआईआई कैटेगरी में ये IPO सब्सक्राइब हुआ है, तो वहाँ पर जो एन आई आईज हैं, जो एच एन आईज बिड हैं, दो लाख से ऊपर की बिड लगती है, जो मोटा मोटा मान के चलिए एवरेज बिड ही बिड साइज ही एक करोड़ के आसपास का होता है, वो सारी जो फंडिंग है वो जो है बोरो की हुई होती है उन्होंने इंटरेस्ट पे, तो वहाँ पर ALLOTMENT जो है बहुत कम आएगा क्योंकि साइज छोटा है और ओवर सब्सक्राइब बहुत ज़्यादा हुआ है, तो उनकी कॉस्ट ऑफ फंडिंग ही बहुत ज़्यादा होगी। डबल के आसपास के लिस्ट होगा तब जाके आप मान के चलिए कि एन आई आईज को जो है लगभग जगह मार्जिनल प्रॉफिट इस IPO में होना है। इसकी वजह से जो इसकी LISTING है और जिस तरह से ग्रे मार्केट का बज बना हुआ है काफ़ी प्रीमियम पे हो सकती है। फ्रेंड्स, जो है इसका फाइनलाइजेशन है, जो बेसिस ऑफ ALLOTMENT का, वो आज हो चुका है। फाइनलाइजेशन होने के बाद जो रजिस्ट्रार है उसकी एक कॉपी जो है बैंक्स को भेज देता है और बैंक्स उसको अपने सर्वर पे अपलोड कर लेते हैं। आपने देखा भी होगा कि वेबसाइट पर ALLOTMENT बाद में आता है, डेबिट पहले हो जाता है। इसका रीज़न यही है कि जो है वो सर्वर पर फाइल अपलोड हो जाती है, जो बैंक जिस टाइम अपलोड करता है उस टाइम डेबिट हो जाता है। आप मान के चलिए मोटा मोटा आज जो है लेट नाइट के आसपास या मॉर्निंग में फर्स्ट हाफ में जो है ALLOTMENT आपको वेबसाइट पर भी अवेलेबल हो जाएगा और कल मॉर्निंग तक उनके अकाउंट्स डेबिट हो जाएंगे जिनको ALLOTMENT मिला है, और एक तारीख को जो है इस IPO की LISTING होनी है। फ्रेंड्स, अब बात आती है LISTING कैसे होगी। मोटा मोटा मान के चलिए आठ सौ रुपये के आसपास इसकी LISTING हो सकती है, साढ़े सात सौ से आठ सौ के बीच में। जिस तरह से ग्रे मार्केट में बस चल रहा है, इशू बहुत स्मॉल है, तो अगर वहाँ पर कोई बड़ा फंड्स इसको बाइंग करता है, क्योंकि ऑब्वियस है कि इतने छोटे इशू में बड़ा इन्वेस्टर जो बाय करना चाह रहा होगा उसने कोई बड़ी स्टेक यहाँ पर नहीं ली होगी, तो यहाँ पर एक थोड़ा मूव और देखने को मिल सकता है। जिनको ये शेयर अलॉट होगा IPO में, उनको मोटा मोटा आप मान के चलिए कि उनका पैसा डबल तो हो ही जाएगा। और फ्रेंड्स, एक ही लॉट मिलेगा रिटेल इन्वेस्टर को जिसको मिलेगा, तो आप मान के चलिए उस एक लॉट के साथ में आप LISTING पर भी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ बने रह सकते हैं। अगर कोई बड़ा इन्वेस्टर यहाँ पर परचेज करता है, ओपन मार्केट से कुछ शेयर उठाता है, तो थोड़ा मूव यहाँ से और देखने को मिल सकता है। पर फ्रेंड्स, मोटा मोटा मान के चलिए सात सौ, साढ़े सात सौ, आठ सौ की रेंज में स्टॉक महंगा तो हो ही जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। पर स्पेशलिटी केमिकल को लेकर जिस तरह का बज बना हुआ है, जिस तरह के पी पे सारे शेयर्स ट्रेड कर रहे हैं, तो वहाँ पर जो है ऑब्वियस है कि इस तरह के वैल्यूएशंस इस कंपनी को भी मिलने चाहिए। और जब कोई नया प्लेयर मार्केट में आता है तो उसको तो एक बड़ा रिस्पांस मिलता ही है। रोजारी बायोटेक में भी हमने देखा है, LISTING के बाद भी एक अच्छा गेन देखने को मिला है। वैसे 800 के आसपास एक आइडियल LEVEL होगा प्रॉफिट बुकिंग के लिए, पर फिर भी जिनको ALLOTMENT हुआ है वो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ बने रह सकते हैं। इश्यू छोटा होने की वजह से हो सकता है कि LISTING के बाद भी जो है पाँच दस पंद्रह परसेंट का मूव और देखने को मिले, पर अनडाउटेडली वैल्यूएशंस वहाँ थोड़े से स्ट्रेच्ड हो जाएंगे। फ्रेंड्स, IPO में काफ़ी सारे लोग पैसा लगाते हैं, उनको ALLOTMENT नहीं मिलता। फ्रेंड्स, आप जो है मेरी वीडियो देख सकते हैं जिसमें हमने IPO के ALLOTMENT के प्रोसेस को आपको कंप्लीटली एक्सप्लेन करके बताया है कि ये ALLOTMENT होता किस बेस पर है, किस तरीके से होता है। फ्रेंड्स, इस वीडियो को देख के आप समझ सकते हैं कि किस तरह से जो है आप जो है IPO में ALLOTMENT पाने के चांसेस को बढ़ा सकते हैं और क्या वो सारे मिथ और र्यूमर्स हैं मार्केट में कि आप इस टाइम लगाओ, first, first come first basis पे लगाओ, आपको ALLOTMENT मिलने के चांसेस बढ़ेंगे। आप पूरा प्रोसेस को समझ सकते हैं और किस कैटेगरी में आप शॉर्ट शॉर्ट ALLOTMENT पा सकते हैं, आप इस वीडियो को देख के समझ सकते हैं। इस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और आई सेक्शन में आपके लिए डाल दिया है। फ्रेंड्स, वीडियो अगर ये आपको पसंद आई है, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और स्टॉक मार्केट से प्राइमरी मार्केट की सभी अपडेट्स पाने के लिए मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.